नमस्कार, DV News में आपका स्वागत है। Shivpuri जिले में एक डैम के Catchment Area में भरे पानी में मछली पकड़ने गए एक युवक के गायब होने का मामला सामने आया है। पानी में ट्यूब पर बैठकर मछली पकड़ने का युवक का पता न लगने पर देर रात रेस्क्यू अभियान चलाया गया, लेकिन उसका कोई सुराग नहीं लगा है। Shivpuri में एक डैम में मछली पकड़ने गए एक युवक के गायब होने का यह मामला बेहद ही सनसनीखेज है, जिसके बाद बुधवार को सुबह से ही फिर से SDRF और police ने संयुक्त रूप से यहां पर रेस्क्यू अभियान चलाया है। युवक का अभी तक कोई सुराग नहीं लगा है। वहीं Bamourkala थाना क्षेत्र के Didhauni गांव में मंगलवार सुबह का यह हादसा है। वहीं बताया जा रहा है कि Bamourkala थाना क्षेत्र के Didhauni गांव में एक निर्माणाधीन डैम के Catchment Area में भरे पानी में मछली पकड़ने 40 वर्षीय आदिवासी युवक गया हुआ था। इसके बाद वह वापस नहीं लौटा। ऐसी संभावना है कि यह गहरे पानी में डूब सकता है। गायब युवक को लेकर काफी तलाश के बाद भी युवक का पता नहीं लग सका है। इसके बाद मंगलवार की शाम को police के साथ SDRF की टीम ने पहुंचकर लापता युवक की डैम में तलाश की, लेकिन कोई सफलता हाथ नहीं लगी है। इसके बाद अब बुधवार सुबह से खोजने के लिए रेस्क्यू अभियान चलाया गया है। बताया जा रहा है कि आदिवासी युवक जो Didhauni गांव का है, वह गांव के पास बन रहे निर्माणाधीन डैम में भरे पानी में मछली पकड़ने ट्यूब पर बैठकर उतरा था। इसके बाद यह अपने घर वापस नहीं लौट सका। परिजनों ने इसकी सूचना police को दी है। Bamourkala थाना प्रभारी नीतू सिंह धाकड़ ने बताया है कि अमर सिंह के पानी में डूबने की सूचना उसके परिजनों ने दी थी। इसके बाद police ने सुराग लगाने की कोशिश की, लेकिन सफलता हाथ नहीं लगी।